मैं Dr. Sheelu Srivastav आज आप लोगों को बताएँगे कि इस बरसात के मौसम में भेड़ बकरी को कौन सा जो है बहुत तेज़ी से कौन सा बीमारी लग जाता है। तो ये अगर हो जाता है तो आपका पशु किस तरह से लक्षण करता है और जो है इसका कौन सा टीका होता है या जो है अगर हो गया है तो इस, इसका जो है घर पर कौन सा जो है घरेलू उपचार कर लें। तो ये जो है इसको जो है चेचक कहते हैं, माता रोग भी कहते हैं और यह जो है एक विषाणु जनित रोग होता है। यह रोग सभी उम्र के पशुओं में होता है और ख़ास करके मेमनों में यह रोग अधिक गंभीरता से पाया जाता है और यह जो है सर्दी के अंत में से शुरू होकर के वर्षा के पूर्व तक महामारी के रूप में ये फैलता है। अब इसका देखते हैं कि इसका लक्षण क्या होता है। तो इसमें क्या होता है कि तेज़ बुखार रहता है, आँख व नाक से पानी बहता है और पशु को भूख नहीं लगती है और शरीर के उन ऊन रहित भागों में जैसे आँख के चारों तरफ या जांघ के भीतर और पेट व पूँछ के नीचे लाल रंग के फफोले पड़ जाते हैं या जो है चकत्ते चकत्ते से पूरे शरीर में हो जाता है। तो इसका तो पहले सबसे जो मतलब उपचार है यह होता है टीका। तो यह जो है टीका ये दिसंबर और जनवरी में इसका जो है माता रोग का रोग प्रतिरोधक टीका जो है लगवाना चाहिए और मेमनों में दो से तीन वर्ष की आयु में पहला टीका जो है लगवाएँ और बाद में प्रतिवर्ष जो है एक बार यह टीका ज़रूर करवाएँ और जो आपकी बीमार बकरी है उसको अन्य बकरियों से अलग रखें।